Hello everyone, this Vishakha miss from Vishakha classes और मैं आज का ये lecture MCom part one account paper का लेके आई हूँ। और ये जो मैं आप, अभी आपको जो पूरा एक्सप्लेन कराने वाली हूँ, आज इसी एक ही वीडियो में फुल सब्जेक्ट हम कंप्लीट कर देंगे। फुल सब्जेक्ट आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। जितने भी इसमें लेसन है वो सभी मैं कंप्लीट करा दूँगी। इसमें मैं सिर्फ आपको Important mcq से रिलेटिव, जो आपका पेपर से रिलेटिव जो भी रहेगा वही हम Important जानेंगे, क्या Important चीज़ें हैं। उसके सिवा इसमें बाकी कोई फालतू चीज़ें हम कुछ पढ़ने वाले नहीं हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हम समझते हैं इसमें क्या दिया है। फर्स्ट लेसन दिया गया है होल्डिंग कंपनी। अब होल्डिंग के बारे में हम बाद में मालूम करेंगे, पहले कंपनी क्या होते हैं। कंपनी तो आपको मालूम है जहाँ पे कोई भी ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन चार जन आके आपस में आके या सिंगल पर्सन भी आके एक अपनी कंपनी खड़ी कर देता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं अभी ले लेती हूँ एक रिलायंस कंपनी ले लेते हैं अपन यहाँ पे, जो एक कंपनी है, और दूसरी कोई मिस्टर बी की कोई कंपनी है, ठीक है। अब रिलायंस बहुत बड़ी कंपनी है, मिस्टर बी की जो कंपनी है वो बहुत छोटी है। अब रिलायंस क्या करेगा, जब उस बी की कंपनी के कुछ शेयर्स, कुछ शेयर्स मतलब 51% शेयर्स, मतलब हाफ से भी ज़्यादा, हम 1% बढ़ा देते 51%, उतना शेयर्स उसने खरीद लिया रिलायंस ने। तो अब जो भी उस कंपनी का लॉसेस, गेनिंग या कुछ भी होता है तो कौन जिम्मेदार होता है, रिलायंस होता है। तो उसको संभालने, उसको करने पे उसी को बोला जाता है होल्डिंग। तो यहाँ पे उसी का मतलब क्या हो गया, होल्डिंग कंपनी। तो रिलायंस क्या हो गई हमारे लिए यहाँ पे, होल्डिंग कंपनी। इतना क्लियर है। अब आगे देखते हैं क्या क्या दिया है हमें इसमें बारे में और कुछ Important टॉपिक हो तो। जैसे यहाँ पे देखिए, ये देख सकते हो more than the one half of the shares of company का लिया गया है। ये आपके लिए Important, इसको आप अंडरलाइन कर सकते हो। सो सिक्योर्स कंट्रोल, यहाँ पे और कुछ Important नहीं दिख रहा है मेरे को, वही एक Important चीज़ थी। अब आगे देख लेते हैं कि कंपनी एक्ट 1956 के हिसाब से क्या दिया है। ये बहुत Important है, सेक्शन 4 ऑफ द कंपनी 1956, इसको भी आप अंडरलाइन कर सकते हो कि कौन से साल के हिसाब से हमें होल्डिंग कंपनी को देखना पड़ता है। The company control the composition of the board of director, बराबर है। अब रिलायंस कंपनी है, वो जो भी मिस्टर बी की कंपनी थी उसको क्या करेगा, उसको पूरा कंट्रोल करेगा। वहाँ पे जो रहने, वहाँ के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं उनको भी कौन कंट्रोल करेगा, रिलायंस कंपनी।
वही सब दिया मैंने आपको शॉर्टकट में बता दिया कि क्या होता है। अब इसके फ़ायदे क्या होते हैं कि उस होल्डिंग कंपनी में जो भी लॉसेस कुछ हुआ रहेगा, टैक्सेस कुछ भी रहा रहेगा, तो जो होल्डिंग कंपनी रहेगी वो सब संभालेगी। उस छोटी कंपनी में कुछ ना कुछ अच्छा भी होता होगा, वो भी कौन संभालेगा, जो होल्डिंग कंपनी। अब यहाँ पे मैं होल्डिंग कंपनी वर्ड नहीं यूज़ करेंगे, अब यहाँ पे हम रिलायंस यूज़ करेंगे, तो आपको फटाफट समझेगा कि रिलायंस हमारी होल्डिंग कंपनी है और हमारे लिए उसी पे हम ध्यान दें, ठीक है। It is possible to carry the forward loss for the income tax purpose. Income tax के पर्पज के लिए भी लॉस को फॉरवर्ड किया जा सकता है। अब होल्डिंग कंपनी में additional require dispose of any shares and subsidiary company in the market whenever it decide, बराबर है। अब उसके कुछ नुकसान तो होंगे, ऐसा तो हो सकता नहीं ना कि फ़ायदा ही हो गया कि चलो रिलायंस ने ले लिया दूसरी कंपनी को तो उसको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, नहीं होगा। अब इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है कि वहाँ पे जो रिकॉर्डिंग हो सकता है उसको सब, जो रिकॉर्ड्स होते हैं उसको सबको मेंटेन करना पड़ेगा। इंटरनल कंपनी में कुछ तो पैसे का कुछ बोलो ना लोचा या झोल तो नहीं हो रहा है, वो भी देखना पड़ता है। या माइनॉरिटी शेयर्स होल्डर्स जो रहते हैं उनको प्रॉपरली सब कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा है, ये सब भी किसको देखना पड़ेगा, होल्डिंग कंपनीज को। और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, होल्डिंग कंपनी को जब हम लेते हैं, जब कोई कंपनी दूसरी कंपनी को जब लेती है तो उसके हिसाब से हम सेक्शन 212 के हिसाब से चलते हैं। तो क्या होता है कि कंपनी का जो बैलेंस शीट होता है वो चेक करना पड़ता है, copy and profit and loss को वो चेक रिपोर्ट मतलब अपने बुक में लेना पड़ता है, फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्ट लेना पड़ता है, ऑथोरिटी रिपोर्ट्स, ये सब कुछ चीज़ों को हमें वहाँ पे कंसिडर करना पड़ता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट कब बनता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनता है फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक। वापस दिखा रही हूँ यहाँ से, फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च। समझो मैं अभी ये कंपनी स्टार्ट कर रही हूँ, ये जो फर्स्ट अप्रैल गया था अभी, वो तारीख से मैंने क्या किया, अकाउंट ओपन किया। क्या किया, अकाउंट ओपन किया। उस दिन मेरी कंपनी का भी स्टार्ट किया, लेकिन मेरा अकाउंटिंग ईयर कब से, फाइनेंशियल ईयर अकाउंटिंग ईयर कब होता मेरा, फर्स्ट अप्रैल के 2021 का हुआ। अब जब 2022 का थर्टी फर्स्ट मार्च जब आएगा तो वो मेरा क्या हो जाएगा, end of the accounting year. ये किसके हिसाब से होता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 21। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 21। अब उसमें क्या क्या बनाना पड़ता है हमें, प्रॉफिट एंड लॉस बनाना पड़ेगा, बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा, कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, notes for accounting except typical notes जो होते हैं हमारे वो सब देखने पड़ेंगे, और ये सेगमेंट रिपोर्टिंग के हिसाब से देखना पड़ेगा।
Accounting of balance sheet, ये सम्स में मैं बता दूंगी किस तरीके से करना है, क्या नहीं है, क्या क्या एंट्रीज हम उसमें डालते हैं, शॉर्टकट में आपको बता दूंगी। Cost of control, goodwill and capital reserve. अभी जब रिलायंस हमारी कंपनी ले रही है तो हमें देखना पड़ेगा कि इसका कॉस्ट ऑफ कंट्रोल क्या है। जब जैसे देखते हो more than fifty percent of the shares लिया जा रहा है, अगर more than fifty percent shares लेंगे तो ही वो तो कंपनी के मालिक होगी ना। फिफ्टी वन परसेंट फिफ्टी से अबाव होना ही जरूरी है। If there is excess of profit asset in the net asset, subsidiary company intend the shares acquire the cost of the share. या फिर capital revenue will be reduce हो जाएगा फ्रॉम द गुडविल में से क्या होगा कि कैपिटल रेवेन्यू क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब एग्जाम में कुछ शॉर्टकट में सम्स आएंगे कुछ इस तरीके से, देख सकते हो। ज़्यादा डिटेलिंग में आपको सम्स नहीं आएगा। क्या दिया है कि बैलेंस शीट दिया हुआ है S limit as on thirty first March two thousand ten liability only. फिर दिया है कि share capital forty thousand equity shares of rupees ten each. Forty thousand दिया है, इक्विटी शेयर्स चालीस हज़ार है, हर एक शेयर दस रुपये का, तो कितने के शेयर्स हुए, चार लाख के हो गए। रिजर्व एंड सरप्लस दिया है दो लाख पचास हज़ार, सिक्योरिटी लोन दिया है दो लाख पचास हज़ार दिया है, और अदर लायबिलिटी दिया हुआ है एक लाख। इस सब का टोटल कर देंगे तो टेन लाख हो गया। अब ये the about date of H limited acquire thirty thousand equity shares on the about date for rupees seven thousand seven lakh fifty thousand fix assets of S limited were appreciated by the rupees one lakh fifteen thousand. Find out the cost of controlling and the goodwill. अब कैसे फाइंड करेंगे, इस तरीके से हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले cost of investment S limited, S limited ने कितने का इन्वेस्टमेंट किया है, एस लिमिटेड ने कितने का इन्वेस्टमेंट किया है, सात लाख पचास हजार का, वो हम लिख देंगे। अब इसमें से क्या करना है, जो भी शेयर कैपिटल रहेगा, शेयर कैपिटल कितने थे हमारे पास एच के, चार लाख, जिसमें से थ्री फोर्थ देना पड़ेगा, थ्री फोर्थ निकाल देंगे तो कितना बचेगा, सिर्फ तीन लाख बचेगा। सेम शेयर है और रिवेन्यू सरप्लस का भी हमें दो लाख पचास हजार में से तीन चौथे देना पड़ेगा। पहले मल्टीप्लाई कर दो फिर डिवाइड कर सकते हो, या पहले डिवाइड कर दो फिर मल्टीप्लाई करोगे तो भी चलेगा। आ गया one lakh eighty seven thousand five hundred. Share of capital profit, share of capital profit कितना दिया था, एक लाख पचास हजार, यहाँ पे दिया हुआ है ये देखिए एक लाख पचास हजार का, वो लिख दोगे। इसको थ्री टू फोर के हिसाब से चेक करोगे, मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो one lakh twelve thousand five hundred आएगा। इन तीनों को प्लस करके यहाँ पे लिख दोगे। इन्वेस्टमेंट कितना किया, सात लाख पचास हजार का, बाकी शेयर्स मार्केट कितने थे, छः लाख, तो गुडविल कितना हुआ, एक लाख पचास हजार। इस तरीके से आपको सम्स आने वाले हैं एग्जाम में। तो आपको क्या करना है, फटाफट शॉर्टकट में, इतना डिटेल में लिखने का नहीं, फटाफट सॉल्व करने का, चेक करने का, अमाउंट निकालने का, बस। माइनॉरिटी इंटरेस्ट क्या होता है, यहाँ पे दिया गया है कि जैसे जो लाइबिलिटीज़ होती है, जो कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट होता है, उसमें एक नेट एसेट हम निकाला जाता है। उसको और कुछ नहीं, हमारा एक तरह का शेयर्स होता है, वही हमें इसमें बताना रहता है। तो कितने का शेयर्स है, कौन सा शेयर्स लिया हुआ है, कितना उसमें लॉसेस हो गया है, नहीं हुआ है, क्या प्रॉफिट है हमारा, वो सब इसमें देख जाते हैं। यहाँ पे सम दिया हुआ है, क्या दिया है कि यहाँ पे the following is the balance sheet of the S limited as on thirty first March two thousand ten. इसको अंडरलाइन कर दोगे, ये चीज़ बहुत मेन है, thirty first March two thousand ten. अब क्या दिया है, लायबिलिटी दिया है रुपीज़ और असेट्स हैं रुपीज़, शेयर कैपिटल्स दिया है, इक्विटी शेयर और रुपीज़ टेन ईच दिए है, general reserve and the profit and loss, current liabilities, fix assets, investment, current assets and the preliminary expenses. और सम्स कैसे करना है उससे पहले आप और कुछ डिटेल दिया वो देख लेंगे। देखिए H limited acquire twenty five thousand shares of S limited on thirty first March two thousand ten at the cost of rupees two lakh seventy five thousand. The fixed assets were revalue at the rupees. तो फिक्स असेट्स को रीवैल्यू कर दिया कितने का, तीन लाख अस्सी हज़ार का। पहले कितना था, दो लाख नब्बे हज़ार, अब कितना हो गया, तीन लाख अट्ठाईस हज़ार। अब क्या करेंगे, माइनॉरिटी इंटरेस्ट फाइंड करना कि कितने का इंटरेस्ट क्या मिला है हमें, इसका मैं शॉर्टकट लॉजिकली दिखा देती हूँ कैसे करना है। यहाँ पर हम ले लेंगे two thousand upon twenty seven thousand ऊपर दिया हुआ है, डिवाइड करने में सब जीरो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या two is to twenty seven. अब जो भी हम शेयर से कुछ भी हम कैलकुलेट करेंगे इसी के हिसाब से हमें कैलकुलेट करना है। शेयर कैपिटल दिया हुआ है टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, यहाँ पे देख सकते हो ये दिया हुआ है टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, तो इसको multiply by two divide by twenty seven करेंगे, ट्वेंटी थाउजेंड आ गया। Same share in the reserve and surplus करेंगे three lakh sixteen thousand into multiply by two upon twenty seven करेंगे तो ट्वेंटी थाउजेंड आ गया। Shares in the capital profit करेंगे, प्रॉफिट कैसे फाइंड करना जाता है, यहाँ पे जो हमें अमाउंट दी हुई है ये दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए यहाँ पे जो तीन लाख साठ हज़ार दिया हुआ, ये तो हमारी ये वाली अमाउंट हो गई जनरल रिजर्व एंड प्रॉफिट, उसमें से प्रीलिमिनरी एक्सपेंस माइनस कर देंगे। फिक्स एसेट कितना हो गया था, दो लाख नब्बे हज़ार का हो गया था, और यहाँ पे हमें फिक्स एसेट अब कितने का हो गया था, तीन लाख अस्सी हज़ार का, दोनों को माइनस करने में कितना आ गया, थर्टी एट थाउजेंड। इसको पहले माइनस करेंगे फिर प्लस करेंगे, अमाउंट यहाँ पे आ गया तीन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड। इसको multiply by two divide by twenty seven करेंगे, कैलकुलेटर पे हमें आंसर यहाँ पे मिल जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे ये सम्स कंप्लीट होता है, ठीक है। ऐसे ही बाकी सभी सम्स है, लेकिन बड़े सम्स एग्जाम्स में नहीं आएंगे, जितने आएंगे ये छोटे कैलकुलेट होता है वही आने वाले हैं।
Capital profit and revenue profit. Capital profits क्या होता है, जो कंपनी का जो कैपिटल ही हमारा जो प्रॉफिटली मिलता है, अमाउंट हम जो लगाते हैं पैसा, उसके बाद जो प्रॉफिट निकलता है उसको बोलते हैं कैपिटल प्रॉफिट। और रेवेन्यू प्रॉफिट्स होता है, देख सकते हो यहाँ पे दिया है कि capital profit and revenue profit from the point of view by the holding company के हिसाब से हमें देखना पड़ता है कि उनका क्या है क्या नहीं है। यहाँ पे, अ, म्यूचुअल ऑन से इंटरनल कंपनी ट्रांजैक्शंस लिए दिया गया है, इसको खाली एक बार रीड कर सकते हो, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अनरियलाइजेबल प्रॉफिट जो बिना मालूम किया हमें प्रॉफिट लिए जो, अ, रेवेन्यू प्रॉफिट लिया सब मिल जाता है, वही बोलते हैं इसको। कंटिजेंट लायबिलिटीज, कंटिजेंट लायबिलिटी दो तरह की होती है, इंटरनल होती है और एक्सटर्नल होती है। आगे देखते दिया हुआ है यहाँ पे एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों के बारे में गया है। इंटरनल कंटिजेंट लायबिलिटीज जो हमें बिटवीन होल्डिंग कंपनी और जो जिसने होल्ड किया वो और जिसको होल्ड किया गया है वो, मतलब मिस्टर बी और रिलायंस कंपनी के बीच में जो इंटरनली होते हैं उसमें जो एक, अ, फुट नोट है उन्होंने कुछ बैलेंस शीट में बना देते हैं, उसी को बोला जाता है। एक्सटर्नली जो बाहर मतलब गवर्नमेंट की तरफ से या पब्लिक की तरफ से होता है उसको बोलते हैं externally. Revalued of fix asset, fix assets यहाँ पे जो भी हमें पुरानी कंपनी का और नई कंपनी में ट्रांजेक्शन जो होते हैं उसको कैसे सेटल आउट करने का रहता है वो बताया गया है। जैसे यहाँ पे शेयर्स मार्केट्स का दिया हुआ है, ये बड़े क्वेश्चन से बड़े क्वेश्चन देखिए कुछ फ़ायदा नहीं है, ज़्यादा डिटेलिंग आके कुछ यूजफुल नहीं है। बस खाली आप ये देख सकते हो ये कैसे कैलकुलेट किया है, ये परसेंटेज जो आता है वो कैसे आता है वो आपको मैं बता देती हूँ। मैंने कि हमें ये कैलकुलेट कैसे करना है। अभी हम जाएँगे ऊपर के क्वेश्चन में, ध्यान से मैं आपको जो पॉइंट बताऊँगी ना वो ध्यान से समझोगे। एक पॉइंट है यहाँ पे देखो एस लिमिटेड, एस लिमिटेड का कितना यहाँ पे शेयर है 2 लाख, तो इसको हम अभी है ना यहाँ पे हम 100 से डिवाइड कर दें तो कितना हो जाएगा, 2000 रुपये हो जाएगा। इसको रख दो साइड में। अब असेट में आ जाओ, असेट में क्या दिया है कि share in the S limited कितना 16,000 एट रुपीज़ 200 ईच। पहले से बता दिया कितने शेयर्स थे उसके पास 16। अगर 2 लाख पहले 2000 शेयर्स थे, 16,000 शेयर्स ले लिया गया तो बचे कितने हैं 400। अब नीचे आओ, एस लिमिटेड शेयर्स दिया इन द एस लिमिटेड, ये एच में था ना, तो एच में कितना था 16,000, 1600 डिवाइड बाई 2000 जो एस का टोटलिंग था, तो कितना हो गया फोर इज टू फाइव। मतलब पहले फोर, अ, टू थाउजेंड था एस के पास, जिसमें से 1600 शेयर्स किसने ले लिया एच ने, तो अभी एस के पास कितना बचा रहेगा लास्ट 400, जो बच गया है एस के पास उसी को क्या बोला जाता है माइनॉरिटी शेयर। मतलब जिस, जिस कंपनी से अपने यहाँ पे बी कंपनी है तो बी कंपनी के पास अभी कितने शेयर्स बच गए सिर्फ 400। रिलायंस ने कितना ले लिया 1600। बस इसको कैलकुलेट करना है। अब जब भी हम कुछ डिवाइडिंग कैलकुलेट करेंगे इन्हीं के हिसाब से हम कैलकुलेट करना पड़ेगा, एच के इसके हिसाब से और एस के लिए इसके हिसाब से हम कैलकुलेट करेंगे।
खाली ध्यान रखना कि जिस कंपनी जो होल्डिंग कंपनी ले रही है वो कितने में कितना शेयर्स लिया जा रही है वो हमें चेक करने का रहता है। बोनस शेयर्स, बोनस शेयर मतलब हमने कुछ अच्छा काम कर दिया या कंपनी में जब अच्छा कुछ काम करते हैं तो एक्स्ट्रा उसमें बोनस शेयर्स मिला जाता है या बोनस मिलता है। वैसे ही यहाँ पे बोनस शेयर्स होते हैं कि जब आ, कोई शेयर्स को जब increase number of share holding company जब ले लेती है तो उसको एक बोनस इशू बोनस मिलता है उसको। सेम वैसे ही कैलकुलेट करना है इसमें भी। अब ट्रीटमेंट ऑफ डिविडेंड, डिविडेंड कैसे पेड करेंगे, जो भी होल्डिंग कंपनी रहेगी वो डेबिट कर देगी बैंक अकाउंट को, बाद में प्री एक्विट करेंगे प्रॉफिट को, और जो भी पोस्ट डेट रहेगा उसको भी कर देगी कंपनी को। बाद में उसमें जो डिविडेंड रिसीव रहेगा वो होल्डिंग कंपनी को प्री एक्विट प्रॉफिट और क्रेडिट कर देगी इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स को। इस तरीके से वहाँ पे पूरा कैलकुलेट किया जाता है। प्रोविजन ऑफ टैक्स भी देखना पड़ता है। प्रोविजन ऑफ टैक्स में क्या होता है, जो होल्डिंग कंपनी या जो सब्सिडरी कंपनी होती है उसे कुछ ना कुछ तो बैलेंस शीट में या लाइबिलिटी साइड को उसको शो करना पड़ेगा। तो ये तो होल्डिंग कंपनी उसके हिसाब से चेक करेगी या देखेगी। जहाँ पे और परचेस ऑफ शेयर्स देखना पड़ेगा, बाद में सेल्स ऑफ शेयर्स को जब बेचा कितने में बेचा वो सब भी देखना पड़ता है। और फॉरेन सब्सिडी भी होगा। फॉरेन सब्सिडी कब होता है, जब कोई फॉरेन की कंपनी हमें इंडियन कंपनीज के होल्डिंग कंपनी लिया जाता है तो उसमें एक फॉरेन का एक अलग से बैलेंस शीट अकाउंटिंग बनता है, वो भी आ, उसको बाद में हमें अपनी होम करेंसी में कन्वर्ट भी करना पड़ता है कि वहाँ पे जो कंपनी होती है वो फॉरेनर होती है। अभी जैसा हम जो आप रिलायंस ले लो, अलग अलग इंडियन रिलायंस कंपनी हमारे यहाँ पे इंडिया में है। बाकी कोई जैसे हम मिस्टर बी की बात कर रहे थे तो मिस्टर बी समझो अमेरिका में, अमेरिका में क्या हो गया, डॉलर यूज़ किया जा रहा है, तो वहाँ पे जो भी अकाउंट बनेगा वो डॉलर में ही बनेगा। लेकिन बाद में हमें रिलायंस को क्या करना पड़ेगा, उसको डॉलर में तो देखना ही नहीं, इसको इंडियन रुपीज़ में देखना रहेगा। तो इंडियन रुपीज़ में देखने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, उस करेंसी को होम करेंसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब डॉलर्स को अपने रुपीज़ में उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए उसको अलग से एक अकाउंट बनाना पड़ेगा कि रिसेंटली अभी कितना अमाउंट प्राइस चल रहा है इंडिया में, उसके हिसाब से वहाँ पे वन रुपीज़ वन डॉलर कितने का अभी रुपीज़ है, वो सब हमें चेक करना पड़ेगा। उसके हिसाब से हम वहाँ पे कैलकुलेट कर पाते हैं। उसके लिए अलग से एक सम बनता है पूरा। आ, ये शायद से नहीं, ये नहीं है, इसमें नहीं दिया है। हाँ, यहाँ पे कुछ दिया गया है क्वेश्चंस में वर्किंग नोट इन लोगों ने, एक सेकंड में देख लेती हूँ, उसके बाद अगर लगेगा मेरे को Important तो मैं आपको एक्सप्लेन करा दूंगी।
यहाँ पे समझ, हाँ ये देखो, the exchange rate was under of first April 2009 dollar one is rupees forty one. Under first first April 2019 तक एक डॉलर की प्राइस कितनी थी? 41। थर्टी सितंबर तक क्या हो गया उसका प्राइस? 42। थर्टी फर्स्ट मार्च 2010 से क्या प्राइस हो गया? 44। और जब कुछ नहीं दिया रहेगा रेट, हमें कुछ नहीं बोला क्या डेट क्या है, डेट के बारे में हमें नहीं मालूम रहेगा, तब वहाँ पे हम क्या यूज़ किया जाता है? 42 यूज़ करते हैं। सबको ज़्यादा बताने का Important कुछ नहीं है, खाली ये ध्यान रखना जैसे यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल 2009 दिया है तो फर्स्ट अप्रैल 2009 कब आता है? मार्च के पहले आ गया हमारा यहाँ पे, तो मार्च के पहले मतलब ये वाली डेट आ गई, यहाँ पे हमने दिया है फर्स्ट अप्रैल 2009 कितना होगा? 41 रुपीज़। तो हम जो भी अमाउंट यहाँ पे दिया रहेगा twenty thousand, twenty thousand dollar multiply by forty one rupees कर देंगे। इस तरीके से हम यहाँ पे कैलकुलेट किया जाता है। इसमें और कोई डिटेलिंग जानेंगे नहीं, हम देख लेते हैं अभी आगे और कुछ Important है कि नहीं, नहीं तो फिर हम नेक्स्ट लेसन में चले जाएँगे। ये लेसन में कुछ ऑब्जेक्टिव्स दिए गए, मैं अभी ऑब्जेक्टिव्स बिल्कुल भी एक्सप्लेन नहीं करा रही हूँ अभी, क्योंकि मेरे को एक बार लेसन कंप्लीट कराना है। अगर आपको लगता है कि इसके ऑब्जेक्टिव्स के अगर आपको आंसर्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, तो मैं इसका अलग से एक वीडियो बना दूंगी, तो उसमें आपको मैं एक्सप्लेन करा दूंगी कि इसका आंसर क्या है। ठीक है, तो अभी मैं वेस्ट नहीं करूँगी अपना टाइम बिल्कुल भी, तो हम डायरेक्टली चले जाएंगे नेक्स्ट लेसन में। Accounting and the standard requirement of the banking company. अब हम सीखेंगे बैंकिंग कंपनी के हिसाब से अकाउंट को कैसे फॉलो करता है, और जो बैंकिंग कंपनी होती है उसको हमें 1949 के हिसाब से हमें देखना पड़ता है। अब बैंकिंग कंपनीज क्या हो गई, बैंकिंग तो हमें मालूम है आपको बैंक क्या होता है, अलग-अलग जो बैंक होते हैं जहाँ पे हम पैसा रखते हैं, ट्रांजेक्शन करते हैं, या एक्सेस ऑफ मनी हो गया, या फिर कुछ हमें लोन ले लिया हो, उसी को बोला जाता है बैंक। जहाँ पे ले, लेना भी होता है वहाँ पे देना भी होता है, उसी को बोला जाता है बैंक। खाली बैंक उसको नहीं बोल सकते जहाँ पे सिर्फ हमें पैसे रख रहे हो, वो बैंक नहीं होता है। बैंक वही होता है जहाँ पे हम विड्रॉ भी कर रहे हैं और डिपॉजिट भी किया जाता है, उसी को क्या बोला जाता है, बैंक। अब बैंक क्या होता है, किसके हिसाब से हम देखा जाता है यहाँ पे, banking regulator act of 1949 and also subject to company act 1956। से मैंने अभी बताया कि बैंक क्या होता है, वो यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है इनकी लैंग्वेज में। अब बैंक में क्या क्या होता है, बोरिंग हो गया, बाइंग हो गया, बिल ऑफ एक्सचेंज बनता है, या पे फिर प्रोविजन नोट्स बनता है, या फिर अपना आ, क्या बोलते हैं, कोई लाइट सर्टिफिकेट स्क्रिप्ट चाहिए हो या डीडी चाहिए हो, चेक चाहिए हो, तो सभी हमें क्या काम आता है, बैंक। बैंक का एक फ़ायदा और होता है, जब हम फॉरेन में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते हैं या हम फॉरेन में जब जा रहे हों तो हम डायरेक्टली अपने बैंक में यहाँ पे बैंक अकाउंट में अपना पैसा डाल दीजिए। एक हमने वो कुछ एक कार्ड मिलता है, मेरे को अभी नाम याद नहीं आ रहा है, तो उस कार्ड से हम क्या कर सकते हैं, वापस जाके अपन वो डॉलर या किसी में भी अमाउंट में हमें जो चाहिए, जिस कंट्री में जा रहे हैं उस कंट्री में हमें वहाँ पे विड्रॉ कर सकते हैं।
अब यहाँ पे non banking assets and banking assets दिए गए हैं। नॉन बैंकिंग और बैंकिंग असेट्स अलग अलग ही हो जाते हैं। असेट्स जो अदर होते हैं, बाकी जो हमारे काम के नहीं होते, उसको बोलते नॉन बैंकिंग असेट्स। और मिनिमम कैपिटल रेवेन्यू होना चाहिए। मिनिमम कैपिटल रेवेन्यू क्या होना चाहिए? In the case of banking company incorporated outside of India, it is place a place of business in the city of Bombay और Kolkata are both of rupees 20 lakh. दोनों जहाँ पे भी आउटसाइड ऑफ इंडिया ने कंपनी हो या मुंबई में हो या कोलकाता में हो, कितना होना चाहिए? 20 लाख। जहाँ पे in the place of business other other than the Bombay and the Calcutta rupees 15 lakh, it additional 20% profit earning in India must be added in the sum mentioned above. कि जितने का पैसा लगा रहे हो उसमें 20% प्रॉफिट ऐड कर दो, क्योंकि वो Indian company, Indian company for अपना पैसा वो मतलब इंटरेस्ट जो भी रहेगा वो लेने वाली है। अ, यहाँ पे कुछ, अ, बोरोइंग आपको मालूम है, डिस्काउंट मालूम है, कोई चीज़ पे हमें डिस्काउंट लगा दिया वो मालूम है। ब्रोकरेज मतलब जब हम फॉर एग्जांपल मैं किसी को घर बेच रही हूँ तो घर बेचने के बाद में मुझे कुछ उनसे एक अमाउंट लूँगी, वो अमाउंट को बोला जाता है ब्रोकरेज, ठीक है। सेटिंग रिवेन्यू मालूम है आपको, कैश रिवेन्यू हम पहले ही पढ़ चुके हैं इसके बारे में, ये सब आपका इलेवन ट्वेल्थ में हो चुका है मेनली आपका ये कॉन्सेप्ट सब। अब बुक ऑफ अकाउंट दिया है, बुक ऑफ अकाउंट में क्या क्या बनेगा, प्रिंसिपल बुक्स दिया है, सब्सिडी बुक्स दी गई है। सब्सिडी बुक्स का ये पढ़ लीजिए क्या क्या इंपॉर्टेंस है, क्या क्या आ सकता है उसमें। और प्रिंसिपल मैं सबसे आइडिया दूँ, प्रिंसिपल बुक पढ़ लो, दो ही है, तो जो प्रिंसिपल बुक में नहीं आता है वो सब्सिडी बुक में आता है। और कुछ Important, अ, यहाँ पे कुछ Important लग रहा है, जैसे interest and loan term loan account in the past due और cash credit overdraft account remain out of order, bill purchase discount is unpaid और overdue, any amount of realise respect and other amount remain past due. और यहाँ पे कुछ दिया है, the period is more than the 120 day हो जाता है। और यहाँ पे period not extend within the half year, period of 120 day has been reduced to 90 day effect from 31 March 2004। Okay, पहले एक सौ एक सौ अस्सी दिन का था, जिसको अभी सिर्फ 90 दिन के लिए कर दिया है। कब से किया है? 31 मार्च 2004 से। ये कहा सकते हैं कि what the date of reducing from which date, तो यहाँ पे आ सकता है 31 मार्च 2004। ये अच्छ-, ये याद कर लीजिए। Period for the which the advance has been considered as the doubtful है, अप टू 1 ईयर हुआ तो 20%, अप टू 3 ईयर हुआ तो 30%, और मोर देन 3 ईयर हुआ तो 50%।
लॉस एसेट्स हो सकता है, कोई एसेट हमें ले लिया उसमें लॉस भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि प्रॉफिटली हो जाए। और यहाँ पे कुछ सम्स दिए गए हैं, क्या दिया है, स्टैंडर्ड एसेट्स दिया गया है, सब स्टैंडर्ड एसेट्स के बारे में दिया है, डाउटफुल एसेट दिया है, up to one year, up to three year, more than the three year and the long asset. Percentage आपको मालूम है क्या परसेंटेज मैंने अभी बता दिया था आपको। तो क्या करोगे, स्टैंडर्ड एसेट को सबको प्लस कर दो, लिख दिया, इन सबको प्लस करो लिख दो, इन सबको प्लस कर दो एक दूसरे से फटाफट। तो यहाँ पे क्या है, five lakh five five thousand one fifty plus four thousand nine twenty five plus two thousand three seventy five, twelve thousand four fifty आएगा। अब यहाँ पे क्या हमें मालूम है स्टैंडर्ड एसेट का कोई परसेंटेज नहीं होता तो नील कर देंगे। सब स्टैंडर्ड एसेट का परसेंट कितना होता है, सिक्स थाउजेंड टेन परसेंट होगा, तो छः हज़ार पाँच सौ पे टेन परसेंट निकालेंगे, अमाउंट ऑफ प्रोविजन कितना हो गया six fifty. Doubtful of assets, doubtful of assets का मैंने अभी आपको बताया था, ये देखिए डाउटफुल ऑफ असेट्स का भी हमने यहाँ पे परसेंटेज देखा था ना, ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी, ये याद करो ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी। डायरेक्टली यहाँ पे लिखने का है twenty percent thirty percent fifty percent. Loss of asset कभी भी हंड्रेड परसेंट होगा। यहाँ पे जो जो रहेगा परसेंटेज उसको कैलकुलेट करो, ऐसे करते हैं कैलकुलेट मैं करके दिखाती हूँ अभी आपको कितना। यहाँ पे हम कैलकुलेट क्या है अब अमाउंट टाइप के क्या है, two three zero two three zero zero multiply two फिर ज़ीरो इंटू और इसको हम कर देंगे हम divide by hundred is equal to कितना आया फोर सिक्सटी। यहाँ पे देख सकते हो फोर सिक्सटी आ गया। ऐसे ही हम बाकी सब कैलकुलेट कर देना है। अब फाइनल अकाउंट, फाइनल अकाउंट तो मालूम है आपको कैसे बना बनता है, लेकिन बस अभी इसमें थोड़ा सा चेंजेस आ गया। अभी तक हमने फाइनल अकाउंट अपना टी फॉर्म में देखा है, अब ये आ गया वर्टिकली फॉर्म पे। अब कैसे बनता है देख लीजिए, खाली इतना ध्यान रखना है किसके अंदर क्या आता है, और ये जब नंबर दिए हैं वो भी ध्यान रखना जरूरी है किसके हिसाब से हम सम्स आके देखेंगे। क्या दिया है यहाँ पे कि फॉर्म ऑफ बैलेंस से दिया गया है, नाम आता है सब उनका, करंट ईयर कितना है, प्रीवियस ईयर कितना है, करंट लायबिलिटी देखा जाती है, करंट लायबिलिटी में क्या क्या आ गया, capital, reserve and surplus, deposit, borrowing, other liabilities and the provisions.
असेट्स आ जाएंगे जो हम टी फॉर्म में बनाते हैं। बस क्या करना है, लायबिलिटी यहाँ लिखना है, असेट्स को यहाँ लिखना है, लेकिन ये जो पॉइंट्स है ना लाइन बाई लाइन वो भी वैसे ही रहना चाहिए, उसको भी आप चेंज नहीं कर सकते हो। मतलब फर्स्ट प्लेस पे सिर्फ कैपिटल, मतलब कैपिटल ही आएगा, सेकेंड प्लेस पे रिजर्व एंड सरप्लस ही आएगा, थर्ड पे डिपॉजिट ही आएगा, फोर्थ पे बोरो ही आएगा, जैसे एट पे इन्वेस्टमेंट ही आएगा। इस सब का टोटल यहाँ लिखोगे, इन सब का टोटल यहाँ लिखोगे, इन दोनों को यहाँ पे माइनस करके हमें नीचे मिल जाएगा बिल्स फॉर कलेक्शन, हमें लास्ट में एक अमाउंट मिल जाएगा। सेम प्रॉफिट एंड लॉस में इनकम लिखा जाता है, पहले interest earning and other income लिखा जाता है, एक्सपेंडिचर लिखा जाता है, interest expense and operative expense लिखा जाता है। थर्ड आता है profit and loss, net profit, इसको इसको माइनस करने पे एक अमाउंट मिलेगा, वो हम लिखा जाता है कि प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ है। फिर अप्रोच करेंगे, ट्रांसफॉर्म करेंगे, रिजर्व करना है गवर्नमेंट का है क्या, कुछ प्रोविजन डिविडेंड है क्या, बैलेंस शीट कितना ओवर शीट हुआ है, वो सब यहाँ पे लिखा जाता है। अब हमने कैपिटल लिखा था ना ऊपर, इस कैपिटल को कैसे कैलकुलेट करते हैं वो यहाँ पे दिया है कि फॉर नेशनलाइजिंग बैंकिंग से कितना फंड आ रहा है, for bank incorporate outside India से कितना आ रहा है, अदर बैंकिंग से कितना आता है, authorise capital, issue share, subsidy care, call up capital, last call up paid, ये सब। फिर रिजर्व एंड सरप्लस में, रिजर्व एंड सरप्लस में ये सब आपको सीखना पड़ेगा, ये सब पॉइंट याद करना जरूरी है। फिर डिपॉजिट्स का हो गया, डिपॉजिट्स में क्या क्या आता है, फ्रॉम बैंक्स कितना हो गया, सेविंग फ्रॉम अदर बैंक्स में कितना आ गया है, इन सबको तीनों को प्लस किया जाएगा। फिर deposit from branch of India और deposit from branch of outside of India कितना है, वो सब भी यहाँ पे देखा जाता है। सेम पे बोरोइंग होगा, other liability and provisions, cash and balance with the reserve bank of India. तो इनका जो टोटल करेंगे ना वो टोटल हम यहाँ पे लिखते हैं। जैसे कैपिटल का जो भी टोटल आएगा, अमाउंट फाइनल अमाउंट फॉर ज़्यादा ट्वेंटी लाख आया तो क्या करेंगे आप, फर्स्ट लिखा ट्वेंटी लाख लिख दिया और प्रीवियस ईयर का टेन लाख है तो टेन लाख यहाँ पे लिख देंगे। इस तरीके से लिखा जाता है। कैलकुलेट करना नीचे, जैसे हम वर्किंग नोट पहले बनाते थे ना, अब यही हमारा मेन आंसर, अगर ये नहीं करोगे तो वर्किंग नोट भी हमारा मेन आंसर है वो नहीं बनेगा। इस तरह के इन्वेस्टमेंट एडवांस ये सब आपको याद करना पड़ेगा। फिक्स असेट्स में क्या क्या आता है, अदर लाइबिलिटीज में क्या होता है, कंटिजेंट लाइबिलिटीज में क्या होगा, इंटरेस्ट ऑन, इसमें आप ऊपर नीचे कुछ कर दोगे चलेगा, लेकिन जो फाइनल आंसर आना चाहिए वो फिक्स अच्छे से बराबर क्लियर आना चाहिए, ये ध्यान रखना है। यहाँ पे और कुछ नहीं, ये कुछ Important इतना नहीं है, मतलब खाली कौन सा टर्म में किधर क्या जा रहा है उतना भी हम डिटेल में इतना जाएंगे नहीं। ये कुछ Important ट्रांजेक्शन है, लाइक डिबेट ऑन बिल डिस्काउंटिंग होता है, जो हम बिल लेते हैं उस पर डिस्काउंटेड इनकम्स को हम बैंक से डिस्काउंटिंग नहीं किया जाता है, उसका कैसे क्लोजिंग होता है वो दिया गया है। इसमें यहाँ पे इतने बड़े बड़े सम्स नहीं आएंगे। बिल फॉर कलेक्शंस मालूम है आपको, कोई भी बैंक जब कस्टमर्स का जब बिल कलेक्ट करता है उसको बोलते हैं बिल फॉर कलेक्शंस।
ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ऊपर दिया था, उसका सम्स कैसे क्या देख सकते हो, इस तरीके से होता है। लेकिन अभी आपको ये साल तो खाली आपको एमसीक्यू ही है, तो हम एमसीक्यू के हिसाब से फॉरवर्ड नहीं हम देखा जाता है क्या है। हाँ, ऐसा आ सकता है कि बोरिंग इनकम का अदर जो हम इंडिया से जो बोरिंग करते हैं बैंक, वो कितना अमाउंट है वो फाइंड करो। नहीं, क्वेश्चंस इतने बड़े नहीं आएँगे, कुछ एक या दो लाइन के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे क्या दिया है, द इंटरनल पर्पज है बैंक में क्लोज अकाउंट ऑन, कब अकाउंट क्लोज किया जाता है यहाँ पे दिया गया है, किसके हिसाब से, इंटरनल पर्पज बैंक में क्लोज, बैंक में क्लोज देयर अकाउंटिंग ऑन, कब बैंक जब अपना अकाउंटिंग क्लोज किया जाती है वो यहाँ पे दिया गया है। तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर आएगा या थर्टी जून आएगा, थर्टी फर्स्ट मार्च या थर्टी सितंबर। यहाँ पे मेरे हिसाब से आंसर थर्टी फर्स्ट मार्च होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बुक में मैंने जब सर्च किया उन्होंने थर्टी सितंबर भी बोल रहे हैं, तो ये मैं कंफर्म कर दूंगी पहले क्या आंसर है इसका, तो इसके हिसाब से मैं कमेंट करके बता दूंगी। यहाँ पे बाकी सभी क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे ऐसा आ सकता है कि bill purchase and discounting are shown in the dash on the balance sheet of the bank. आप थोड़ा सोच के बताओ इसका आंसर क्या होगा। तो बैलेंस शीट कभी भी किसके हिसाब से बनाया जाता है, शेड्यूल नाइन के हिसाब से। बाकी इसमें और कुछ भी नहीं है, हम नेक्स्ट लेसन में चले जाएंगे। इससे पहले हमने बैंक कंपनी के बारे में जानना था, अकाउंट कैसे सॉल्व करते हैं। सेम ऐसे ही अभी हम इंश्योरेंस कंपनी के बारे में भी जानेंगे। इंश्योरेंस कंपनी क्या होती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं एल आई सी, बराबर। तो उसी के हिसाब से हम यहाँ पे थोड़ा देखेंगे क्या होता है क्या नहीं। तो किसके हिसाब से देखा था, इंश्योरेंस कंपनी के हिसाब से नाइनटीन नाइन्टी नाइन के हिसाब से चलता है यहाँ पे, और इंश्योरेंस एक्ट नाइनटीन थर्टी एट के हिसाब से। इंश्योरेंस इंश्योरेंट दो होते हैं, जो इंश्योरेंस इंश्योरेंस क्या होता है, जो कंपनी इंश्योर देती है वो इंश्योरर हो गया, और जो जो पर्सन ले रहा है वो इंश्योर होते हैं। अब जब भी हम इंश्योर इंश्योर क्या होता है, जब भी हमें कुछ लॉसेस हो गया या कभी आग लग जाती है किसी चीज़ में, तो कंपनी को तो उसमें भी हमें कुछ देना पड़ेगा, करना पड़ेगा। तो अभी कोई पे फायर लग गई है, मैंने अगर इंश्योरेंस कराया हुआ है तो मुझे कम, जो उसका लॉसेस होगा कौन देगा, इंश्योरेंस कंपनी देगी। लेकिन अभी इंश्योरेंस कंपनी को भी अपना कुछ ना कुछ अकाउंट मेंटेन करना पड़ेगा, तो वही हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं अभी। और किसके हिसाब से फॉलो करना पड़ता है, इंश्योरेंस पॉलिसी के हिसाब से। इंश्योरेंस मतलब दो तरह का होता है, life insurance and general insurance. Life insurance मालूम है आपको, किसी पर्सन की लाइफ का इंश्योरेंस जो लिया जाता है वो। फायर मालूम है, मरीन मालूम है, मिसलेनियस इंश्योरेंस। फायर मतलब आग लगने से, मरीन मतलब पानी से, और मिसलेनियस मतलब जो हमने गुड्स वहाँ पे रखा होगा उसके बारे में।
अब फायर इंश्योरेंस देख लेंगे। फायर इंश्योरेंस किसके तरह सेक्शन टू सब सेक्शन वन के हिसाब से यहाँ पे दिखाते हैं। फायर इंश्योरेंस जो फायर से पर्टिकुलर फायर से लगा हो उसी को वहाँ पे फायर इंश्योरेंस बोला जाता है। आप ऐसे ही जानबूझ के आग लगा दी गई है वहाँ पे, उसका फिर अगर इंश्योरेंस लेने का सोचो तो वो चलता नहीं है। कंपनी आके पूरा चेक करती कि आग कैसे लगी और जितने का हमने इंश्योरेंस कराया होगा, जिस गुड्स का इंश्योरेंस कराएगा वही गुड्स की आपको अमाउंट वापस रिफंड होता है, बाकी कोई चीज़ का रिफंड नहीं होगा। तो इसमें आपको रजिस्ट्रेशन पॉलिसी कराना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन क्लेम कराना पड़ता है, रजिस्टर ऑफ एजेंट्स ली होते हैं कि किसने डेट ऑफ अपॉइंटमेंट क्या है, एड्रेस ऑफ एजेंट का क्या है, यहाँ पे सब देखा जाता है। जिसमें कैश बुक जर्नल यहाँ पे सब हम फॉलो करते हैं। फर्स्ट ईयर का premium book, revenue premium book और स्टैंडर्ड पॉलिसी बुक भी यहाँ पे देखा जाते हैं। अब हम जो पॉलिसी ले रहे हो वो क्या होल लाइफ पॉलिसी ले रहे हो, मतलब लाइफ टाइम के लिए पॉलिसी ले रहे हो, या एंडाउनमेंट पॉलिसी मतलब सर्टन टाइम के लिए जब तक वो चीज़ एक्सपायरी ना हो जाए तब तक ले रहे हो, या विद द प्रॉफिट पॉलिसी से प्रॉफिट होगा तब तक वो उस चीज़ का पॉलिसी लोगे, या विदाउट प्रॉफिट पॉलिसी लोगे, या बोनस के हिसाब से ले रहे हो, प्रीमियम के हिसाब से ले रहे हो, सैलरी वैल्यू, क्लेम्स, री इंश्योरेंस कराने का रहता है कि जब इंश्योरेंस खत्म हो जाए उसका री इंश्योरेंस करा दिया गया हो, ये सभी पॉइंट यहाँ पे Important है। यहाँ पे और कुछ नहीं, यहाँ पे और कुछ Important नहीं है। जैसे हमने अभी आ, इसका अपना पढ़ा था, क्या होता है बैंकिंग बैंकिंग कंपनी के बारे में पढ़ा था, वैसे यहाँ पे रेवेन्यू प्रॉफिट के यहाँ पे पॉलिसी होल्डर अकाउंट में कैसे क्या चेक करते हैं कि उसका प्रीमियम क्या है, री इंश्योरेंस कितना है, री इंश्योरेंस एक्सेप्ट कितने का हुआ, इंटरेस्ट कितना है, प्रॉफिट ऑन सेल कितना है, लॉसेस कितने हो रहे हैं, चेंजेस इन फेयर वैल्यू मतलब जो सामान जो बेचा जा रहा है उसका प्राइसली कितना कम हो रहा है वो यहाँ पे देखते हैं, कमीशन कितना हो रहा है, डाउटफुल डेब्ट्स कितना, बैड डेब्ट्स कितना है, ये सब चेक करके बाद ही हमें यहाँ पे मिलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसका सरप्लस कितना मिलेगा, ये सब हम कैलकुलेट यहाँ पे करते हैं। Profit and loss, profit and loss same हमारा वही interest, dividend, profit and loss, sales हो गया, लॉस ऑन सेल्स, फिर अदर इनकम में या उसका लॉसेस कुछ हो रहा हो कैलकुलेट करके हमें लास्ट में एक अमाउंट यहाँ पे मिल जाता है। बैलेंस शीट, बैलेंस शीट अभी हमने सीखा था, surplus fund, share capital, reserve and surplus, borrowing, policy, policy liability कितने का लिया है, प्रोविजन फॉर लीकेज लाइबिलिटीज कितने का लिया है, हमें असेट्स में क्या क्या आएंगे वो सब। जैसे यहाँ पे नंबर्स दिए गए ना, इसी नंबर से हम नीचे कैलकुलेट करेंगे पर्टिकुलर चीज़ों को लेके कि करंट असेट्स का टोटल कितना आएगा, जो भी करंट असेट का टोटल आएगा वो अमाउंट यहाँ पे हम लिख देंगे। कंटिजेंट लाइबिलिटीज फाइंड की जाती हैं।
फिर यहाँ पे first year premium, revenue premium and single premiums होता है। फिर सेम कमीशन एक्सपेंस फाइंड करते हैं यहाँ पे हम। जैसे हमने बैंकिंग में अलग अलग चीज़ों को अलग अलग तरीके से फाइंड किया था, वैसे ही इंश्योरेंस में भी हमें अलग अलग तरीक़ों से ही फाइंड करना है। यहाँ पे और कुछ Important नहीं दिखा, बस यहाँ पे सम्स आ गए अभी। बस ये लेसन में और कोई Important नहीं है, अभी ऑब्जेक्टिव्स आ गए हैं। हम चले जाते हैं नेक्स्ट लेसन में। अभी accounting for the cooperative society. Cooperative societies क्या होती है, जहाँ पे उनका आ, क्या बोलते हैं, जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती है अलग अलग जगहों पे बैंक्स हो जाते हैं, कोई हमें उसके हिसाब से हमें वहाँ पे रूल्स एंड उसको रेगुलेशन चेक करना पड़ते हैं कि कोऑपरेटिव सोसाइटी में ज़्यादा से ज़्यादा लोग होते हैं कि वहाँ पे जो सोसाइटी वो बराबर जैसे हमारे बिल्डिंग में होती है सोसाइटी, बस उसी तरीके से तो वो सब हम उसमें देखा जाएगा। उसको हम कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी बोला जाता है। और इसको किसके साथ देखा जाता है, Maharashtra rules as a cooperative society act 1961 के हिसाब से हमें यहाँ पे देखना पड़ता है। और महाराष्ट्र ओनरशिप फ्लैट एक्ट 1963। अब कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या हो गया, कोऑपरेटिव सोसाइटी किसके अंदर देखा जाता है, सेक्शन 2 सब सेक्शन 27 के हिसाब से। और इसमें मेंबर्स कितने भी हो सकते हैं। जैसे हमारे बिल्डिंग में सोसाइटी बनती है उसमें अलग अलग मेंबर्स ज्वाइंट होते हैं ना, बस वैसे ही। कोऑपरेटिव ईयर क्या हो गया, the act has fixed the 30 June as the accounting year, however the most of society बोला कि 30 जून के हिसाब से फॉलो किया जाता है, बाकी लेकिन बाकी जो जो अलग अलग सोसाइटी होती है वो क्या करती है, फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से फॉलो करती है। बाकी नॉर्मली एग्जैक्टली डेट क्या इसमें 30 जून। वर्किंग कैपिटल्स क्या है मालूम है, बाय लॉस आपका जो मालूम है कि क्या उसमें उनका आ, जो भी सोसाइटी में मेंबर्स आने वाले उसमें कि उनका नाम, एड्रेस, सोसाइटी में अमाउंट कितना डाले, मिनिमम अमाउंट ऑफ शेयर्स कितना है, टर्म्स क्वालिफिकेशंस कितना है, उनका राइट्स क्या है, उनका क्या काम करेंगे, वो सब उसमें दिखाया जाता है। Management एंड एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है, जनरल बॉडी के हिसाब से देखा जाता है। यहाँ पे अकाउंटिंग सिस्टम चेक किया जाता है as per the rule 65 के हिसाब से। और अकाउंटिंग बुक्स एंड रिकॉर्ड होते हैं जिसमें cash book, general ledger, stocks registration, property property registration का भी बुक रखना जरूरी है। कितने मेंबर्स रजिस्टर के, मिनट बुक, मिनट बुक का मतलब होता है जब हमें मिनट मीटिंग लिया जाता है तो मीटिंग में हमें ना फटाफट कुछ ना कुछ एक बुक में लिखा जाता है, जिस बुक में हम लिखते हैं उसको बोलते हैं मिनट बुक्स। सेम यहाँ पे एक format of profit and loss दिया है, यहाँ पे टी फॉर्म में दिया गया है, इसमें प्रॉफिट एंड लॉस का दिया गया है।
अब टाइप ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी क्या होती है, जो क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के हिसाब से देखा जाता है, या कस्टमर कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है जिसमें बायर सेलर्स को देखने के लिए वहाँ पे एक सोसाइटी बना देते हैं। फिर प्राइमरी कंज्यूमर सोसाइटी होती है, सेंटर होल स्टोर होती है, डिपार्टमेंट स्टोर होती है, एग्रीकल्चर सी है तो ये, या कोऑपरेटिव बैंक्स हो गया है। अब जो एग्रीकल्चर है ना, at least three fourth of the member agriculture होने चाहिए, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट जब पे जो मेंबर उस सोसाइटी में आ रहे हैं वो कौन होना चाहिए, एग्रीकल्चर मतलब फार्मर्स होने चाहिए। Axis bank, central bank, family society, crops protect society या फेडरल सोसाइटीज। और उसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, यहाँ पे देखो, अगर प्राइमरी कंज्यूमर सोसाइटी होगा तो two rupees per rupees thousand for the working capital, maximum thousand rupees देना पड़ेगा। अंडर क्रेडिट सोसाइटी होगी तो ten rupees of working capital, maximum five hundred rupees. Cooperative sugar factory twenty five, rupees, twenty five पैसा पर टन, ट्वेंटी फाइव पैसा पर टन मतलब मैक्सिमम कितना होना चाहिए, twenty five thousand. Backward class house society होगा तो पर रुपीज़ पर मेंबर या टेन रुपीज़ टेन पर मेंबर। या अर्बन क्रेडिट सोसाइटी होगा तो one ten percent of working capital subject to maximum rupees thousand. अब शेयर कैपिटल मालूम है आपको, रिजर्व सरप्लस मालूम है, ये नॉर्मली बार बार हम वर्ड्स रिपीट करके कुछ फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे भी ये सम दिया गया है, तो यहाँ पे हमारा ये लेसन कंप्लीट हो जाता है। सो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं। यहाँ पे किसी किसी लेसन में आपको ऑब्जेक्टिव्स के आंसर्स मिल जाएंगे, किसी में आपको नहीं मिलेंगे। अब आ जाते हैं हम foreign currency converts. Foreign currency तो आपको मालूम है, अब उसको कैसे करना है, रूल्स से उसका रेगुलेशंस क्या है वो देखा जाता है। फिक्स असेट्स रहेगा जो rating during the time they were accept, और जो फिक्स लायबिलिटी होगा जो उनका ट्रायल बैलेंस में डेट अमाउंट दिया रहेगा वो। करंट लायबिलिटी में भी जो डेट ऑफ ट्रायल बैलेंस दिया रहेगा वो। Remit setup by the branch जो भी उनका एक्चुअल रेट होगा वो दिया रहेगा। Good receive from the H as well as a goods return by H O company, जो भी डेट ऑफ रिसीव दिया रहेगा वो। Nominal account actual rate during the accounting period के हिसाब से दिया रहेगा वो। अब यहाँ पे फॉरेन ब्रांच क्या होता है, जो कंपनी इंडिया में है उसकी कोई फॉरेन कंपनी हमारी जो ब्रांचेस होती है वो अलग-अलग कंपनियों में अलग-अलग फॉरेन कंट्री में हम जब खोलते हैं तो उसको बोलते हैं फॉरेन ब्रांच। और उसका जो मेन हेड ऑफिस होगा वो कहाँ पे होगा, किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में होगा। अब इसमें प्रॉब्लम क्या हो जाती है, जब फॉरेन कंट्री में हमारा कोई ब्रांच हो तो वहाँ पे उनका कैलकुलेशन क्या होता है, फॉरेन अमाउंट में होगा।
समझो मेरे इंडियन हेड इंडिया में हेड ऑफिस है, लेकिन कंपनी कहाँ हो गई, फॉरेन में हो गई। अब फॉरेन में होने के बाद आप फॉरेन करेंसी के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे। तो जब हम इसको आ, अपने इंडियन रुपीस में, इंडियन करेंसी में जब इसको एक्सचेंज करते हैं तभी वहाँ पे हमें बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, क्योंकि अलग अलग टाइम पे कुछ चीज़ की परचेस की है या सेल की होती है, या हमने कुछ आ, क्या बोलते हैं कैरेज आउटवर्ड हो गया है, कैरेज इनवर्ड हो जाता है, तभी हम यहाँ पे प्रॉब्लम होती है। तो पर्टिकुलर इसमें एक ये डेट से ये डेट तक क्या करेंसी चल रहा है या कितने में चल रहा है वो हम वहाँ पे चेक करके उसको हमें एक्सचेंज करना पड़ता है। अब बनता कैसे, हेड ऑफ अकाउंट बनेगा, करेंसी डेबिट क्रेडिट, वापस rate of exchange and rupees debit and credit. वहाँ पे जो भी अमाउंट उसका नाम लिखेंगे, करेंसी क्या है डेबिट में या क्रेडिट में यहाँ पे लिखेंगे। अगर डेबिट में यहाँ पे होगा तो यहाँ पे भी डेबिट, क्रेडिट में अगर डॉलर में क्रेडिट में हो तो यहाँ पे भी हम क्रेडिट में लिखेंगे। रेट ऑफ एक्सचेंज का जो भी प्राइस रहेगा वो रहेंगे। यहाँ पे डेट के हिसाब से हम चेक करके लिखेंगे। अब देखो यहाँ पे डॉलर में अमाउंट दिया है, head office amount eight eight thousand five hundred, goods for head office forty four thousand, forty four, forty four thousand dollar, furniture nine thousand, bank balance one thousand two fifty, cashes two fifty, rent one thousand two hundred. इस तरीके से अलग अलग यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे एक अब आपको प्राइस अमाउंट मिलेगा। ये देखिए एक्सचेंज रेट वैल्यू क्या दिया है कि जब फर्स्ट अप्रैल 2010 को जब उन्होंने अगर कुछ एक्सचेंज रेट किया रहेगा तो वन डॉलर का प्राइस कितना होगा, twenty eight rupees. Thirty first third two thousand eleven से रहेगा तो थर्टी। अगर कुछ किसी के बारे में कोई डेट नहीं दी गई है कि क्या डेट को कब क्या हुआ था तो उसका एवरेज रेट क्या ले लेंगे, one dollar twenty nine rupees. यहाँ पे देखिए furniture were purchase in the nineteen ninety seven where the one dollar rupees is twenty, ये दिए। और उसको बनाते कैसे, यहाँ पे आप ये सब अमाउंट लिखोगे। जब एक्चुअल हमें जैसे हमें हेड ऑफ ऑफिस नहीं मालूम, हम हेड ऑफिस जाएंगे, डेट दिया है कुछ नहीं दिया है तो किससे से मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ से। फिर क्या दिया है, फर्नीचर, फर्नीचर कितना है, nine thousand, nine thousand furniture को कितने में बोला, ट्वेंटी रुपीज़। देखिए फर्नीचर कहाँ गया, ये रहा, ट्वेंटी में मल्टीप्लाई किया, अमाउंट लिख दिया। इस तरीके से हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं। जिसका कुछ नहीं दिया रहेगा उसका एक्चुअल, जिसका कुछ दिया रहेगा तो वो बाद में। अब आप सवाल पूछोगे मिस यहाँ पे हमें बैंक बैलेंस का तो कुछ दिया नहीं है, बैंक बैलेंस का क्या हमारा बैंक बैलेंस, बैंक बैलेंस यहाँ पे कुछ हमें अमाउंट डेट ऑफ कुछ दिया नहीं है, तो कैसे मालूम पड़ेगा कि हमें कौन सा अमाउंट में कब कैलकुलेट करने का है।
बैंक बैलेंस हम कभी भी कब देखते हैं, जब हमारा अकाउंट स्टॉक हमारा आ, क्या बोलते हैं बैलेंस शीट खत्म होना है। तो बैलेंस शीट हमारा कब खत्म हो रहा है वो डेट देखो, थर्टी फर्स्ट मार्च 2011 खत्म हो रहा है। तो जो बैंक बैलेंस हम किसमें चेक करेंगे, थर्टी फर्स्ट मार्च 2011 से कितना डेट हो गया, 30। तो चेक करो बैंक बैलेंस 30, ये 30। अब जो सैलरी मिलेगी तो नए साल में हमें कुछ मालूम नहीं रहेगा। और इसमें एक चीज़ और बताती हूँ आपको मैं, यहाँ पे कुछ परचेस कुछ दिख रहे हैं आउटस्टैंडिंग, जैसे यहाँ पे ये देखिए स्टॉक दिया फर्स्ट अप्रैल 2010, पुराना स्टॉक था 8500, तो 8500 के हिसाब से हम कैलकुलेट करें। जो भी चीज़ परचेस करेंगे वो स्टार्टिंग ऑफ द डे में परचेस किया जाता है। और अगर परचेस का हमें कुछ डेट नहीं दिया रहेगा तो क्या करेंगे, उसको 29 से ही मल्टीप्लाई करेंगे। इस तरीके से हमारा यहाँ पे डॉलर से हमने रुपीस में इसको कन्वर्ट कर देते हैं। ऐसे ही बाकी सभी सम करना है। और इसको इसमें कन्वर्ट करने के बाद हमें क्या बनाना है, बैलेंस शीट बनाना है और प्रॉफिट एंड लॉस दोनों बना के कैलकुलेट करके रख देना है। सेम ऐसे बाकी सभी सम्स यहाँ पे करना है। अब आ जाते हैं हम publishing the cooperative annual report. Annual report मतलब जैसे हमारे स्कूल्स कॉलेजेस में फंक्शन होता है, एंड ऑफ द ईयर में हम अपना एक एनुअली रिपोर्ट एनुअली फंक्शन रखते हैं ना, जिसमें हम बताते हैं क्या क्या किया इस साल में, क्या वो सब स्कूल्स में। वैसे यहाँ पे हमें कंपनी का कोऑपरेटिव का भी एनुअली रिपोर्ट पब्लिशिंग किया जाता है। बेसिक फाइनेंशियल रिपोर्ट बनाया जाता है कुछ उसमें कि कौन से पैरा में क्या आना चाहिए क्या नहीं आना चाहिए वो बताया गया है। बाद में यहाँ पे general purpose of finance report क्या आता है, इन्वेस्टर कितने थे, एम्प्लॉयज़ कितने हैं, मैम का चेंजेस कितना है, कस्टमर्स कित क्या हो गया, गवर्नमेंट ऑफ एजेंसी क्या कुछ चेंजेस हुआ है क्या, पब्लिक के कुछ चेंजेस हुए क्या, वो सब भी हमें यहाँ पे इसमें लिखना पड़ता है। किसी चीज़ का हमें इंफॉर्मेशन या कुछ फाइंड करना तो रिलीवेंस के हिसाब से हमें फाइंड करना पड़ता है, जहाँ पे हम उसको डिसीजन या अमेरिका अकाउंटिंग एसोसिएट के हिसाब से, कम्युनिटी के हिसाब से यहाँ पे देखा जाता है। Reliability, reliability is one of the two primary quality जिसमें हम reliable and relevance and reliability के हिसाब से हम वहाँ पे डिसीजन मेकिंग करते हैं। अंडर अंडरस्टैंडेबिलिटी, अंडरस्टैंडेबिलिटी क्या हो जाता है, किसी चीज़ का हम किसी बोलते हैं ना, किसी चीज़ का क्वालिटी हमें कुछ अंडरस्टैंडिंग करना है, क्वालिटी कैसी है या उसका इन्फॉर्मेशन बराबर है या नहीं, वो सब वहाँ पे हम देखा जाता है।
यहाँ पे और कुछ fundamental accounting assumes going concern या एक्चुअली कितना हो रहा है, नेचर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसी क्या क्या है, वो सब बताया गया है। ये लेसन Important है, इसमें आपको ऑब्जेक्टिव्स के लिए, एमसीक्यूज के लिए क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो इसको अच्छे से आप क्या करोगे, दो से तीन बार, कितनी बार, दो से तीन बार ये पर्टिकुलर लेसन आप रीड कर दोगे अच्छे से, तो जिससे क्या हो जाएगा, आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएंगे कि इसमें क्या क्या दिया गया है। और accounting standard A, A S I के हिसाब से देखा जाता है। अब ये मेन चीज़ है कि कौन से किस शेड्यूल के हिसाब से हमें देखना पड़ता है। नोट जो अकाउंटिंग बनाएंगे कॉपरेटिव एनुअल रिपोर्ट में किसके शेड्यूल के हिसाब से हमें बनाना पड़ता है। तो शेड्यूल ए जैसे शेयर कैपिटल दिया है, शेड्यूल जी जैसे हमें current asset and the bank, current assets loan and advance के लिए दिया है। फिर शेड्यूल क्यू किसके लिए, Important अकाउंटिंग के लिए दिया गया है। फिर अकाउंटिंग क्यू में क्या क्या आता है वो दिया है। Basic of account, sales and service income, reserve and development, retirement, fix assets, losses, depreciation, investor, inventor, security premium account, borrowing cost, internet interest, ये सब के बारे में यहाँ पे हम इसमें फिर एम्प्लॉय हो गया, सेक प्रोवाइड, टैक्स ऑफ इनकम, ये सब हम यहाँ पे देखा जाते हैं। Note provide the part of accounting होता है। नोट उसमें नीचे हम शॉर्ट एक नोट प्रोवाइड करते हैं ना, वैसे यहाँ पे भी एक नोट ऑफ प्रोवाइडिंग करना जरूरी है। एक डायरेक्टर रिपोर्ट बनता है। डायरेक्टर रिपोर्ट में क्या होता है, जो हमारे डायरेक्टर होते हैं उनका कितना उन्होंने इन्वेस्टमेंट, प्लान ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या है, उनका एक्सपेंस ऑफ अपना ऑप्शनल बिट क्या होता है, सेल्फ रिव्यू क्या हो जाता है, और बैलेंस शीट और उनका और एनुअल रिपोर्ट के बीच में एक टाइमली दिया जाता है। अब आ जाते हैं हम accounting standard part one. Accounting standard part one में स्टैंडर्ड सिक्सटीन और यहाँ पे कुछ अकाउंटिंग सेवनटीन दिया गया है। बोरोइंग के बारे में दिया है। बोरोइंग आपको मालूम है किस चीज़ का हमें बोरोइंग किया जाता है, बिल्डिंग या फिक्स असेट्स या पे या कुछ असेट्स के हम फंड्स या कॉस्ट बोरोइंग करते हैं उसके बारे में दिया गया है। हम उसमें देखते हैं कि वो टेंजिनेबल है या इनटेंजिनेबल। टेंजिनेबल वो जिसको हम देख सकते हैं और इनटेंजिबल जिसको हम नहीं देख सकते। टेंजिनेबल क्या हो गया, फर्नीचर हो गया, प्लांटेड मशीनरी। इनटेंजिबल मतलब गुडविल हो गया है, है तो असेट ना, लेकिन जनरल बोरोइंग कितना हो रहा है और स्पेसिफाइड बोरोइंग कितना हो रहा है वो यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं। सेगमेंट रिजल्ट्स कितना आ रहा है, सेगमेंट असेट्स कितना आ रहा है वो दिया। इतना कुछ Important नहीं है ये सब चीज़ें।
प्राइमरी रिपोर्ट फॉर्म में बनाना पड़ता है। प्राइमरी रिपोर्ट फॉर्म में क्या मतलब कि फोर्टी टू सिक्सटी पैराग्राफ होने चाहिए, एंटरप्राइज का डिस्क्लोजर होना चाहिए, सेगमेंट का जो रिवेन्यू है, क्लासिफिकेशंस, ये सब जो है, total carriage, amount of segment ascertaining, ये सब भी होना चाहिए। और फिर एक हमें नोट तरह के बनाया जाता है जिसमें नोट्स में उनमें, अ, जैसे यहाँ पे दिए हैं the product of the good of produce of the service of the group of service दिए थे हम उसमें। Class of, uh, type of class के हिसाब से हम उसको डिवाइड कर सकते हैं, जोग्राफिकली सेगमेंट के हिसाब से डिवाइड कर दो या प्राइमरी फॉर्मेट के हिसाब से डिवाइड कर दो तो वो भी होता है। अब आ जाते हैं हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पार्ट टू में, जहाँ पे अर्निंग पर शेयर के बारे में और accounting for the tax of income accounting section 22। Accounting standard याद करना जरूरी है, एग्जाम्स में लास्ट टाइम के पेपर में भी आ, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत बार पूछा गया, उन्होंने अलग अलग तरीके से पूछते हैं उन लोग। तो अर्निंग पर शेयर मतलब एक शेयर बेचने पे आप कितना अर्निंग कमाते हो उसके बारे में हम यहाँ पे देखने वाले हैं। इसमें कुछ मतलब, अ, जैसे आप देख सकते हो इक्विटी शेयर क्या होता है। Equity share is a share other than the preference share. Equity share participate in the net profit of the period only after the preference share. Preference share का का-, काम मतलब प्रेफरेंस शेयर्स को प्रॉफिट मिलने के बाद ही इक्विटी शेयर्स को प्रॉफिट मिलता है। पहले हमेशा प्रेफरेंस शेयर्स को प्रॉफिट मिलता है, उसके बाद इक्विटी शेयर्स को प्रॉफिट मिलता है। लॉस होने के बाद भी प्रेफरेंस शेयर्स को उनका जो प्रॉफिट होता है अमाउंट वो मिल जाएगा, और जो भी लॉसेस हो गए वो इक्विटी शेयर्स को देखना रहता है। मेजरमेंट आता है बेसिक अर्निंग पर शेयर पे कितना उनको अर्निंग होता है वो देखना पड़ता है। बाद में नेट लॉस में प्रॉफिटिंग किया जाता है, ये सब। और बाकी कुछ नहीं है इसमें। थ्योरिकल क्वेश्चंस आ गए, हमारा यहाँ पे ये लेसन कंप्लीट हो जाता है। एक ही आता है कि किस तरीके से हमें उसको असेट्स को जो टैक्सेस असेट्स होते हैं वो किस तरीके से हमें देखना रहता है, वहाँ पे किस तरीके से हमें लिखना रहता है, वो उसके मेजर्स क्या हो गए कि करंट असेट्स को कितने में मेजरमेंट किया जा रहा है, फिर डिफर्ड असेट्स को कैसे मेजरिंग यूज़ किया जाता है, उसके लो क्या हो गया है, वो सब हम यहाँ पे देखते हैं। अब आता है वैल्यूएबल ऑफ गुडविल। गुडविल को कैसे हम, अ, कैलकुलेट बोलते हो या कैसे हम उसको, अ, मेंटेन करना पड़ता है, उसका हम कैसे, अ, कैलकुलेट करेंगे वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं।
तो गुडविल क्या होता है? गुडविल एक तरह का इंटेंजिबल असेट्स होता है जो दिखता नहीं है, लेकिन वो किसी चीज़ का कोई कंपनी का एक बार नाम हो जाए तो वो क्या हो गया, गुडविल हो गया। जैसे रिलायंस, रिलायंस नाम क्या हो गया, एक उस कंपनी का गुडविल बन गया। तो जहाँ पे भी अगर कोई पर्सन हमें कहाँ पे नॉन अननोन पर्सन है, वो अगर रिलायंस का नाम यूज़ करेगा तो लोग क्या समझेंगे, नहीं यार ये तो रिलायंस की कंपनी ने अपना लगाया हुआ है, उन लोग यूज़ कर रहे हैं, ऐसा है। तो ये भी हम वो हो सकते हैं कि ये रिलायंस का ही है तो इसलिए हम यहाँ से ही सामान लेंगे, लेकिन एग्जैक्टली होता है क्या नहीं। तो कभी कभी ऐसा होता है कि रिलायंस को जैसे हम कोई चीज़ फ्रेंचाइजी देती है कि आप हमारे नाम का कंपनी आपके यहाँ पे खोलिए, जैसे जम्बो किंग, तो अलग अलग जगहों पे जम्बो किंग ने क्या कर दिया, अपना फ्रेंचाइजी खोल दिया। जम्बो किंग क्या हो गया, बराबर गुडविल हो गया है वो। अब उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, अलग अलग तरीके से हम कैलकुलेट सीखेंगे। ये Important है, इसको आप मार्क कर सकते हो। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ गुडविल्स कैसे होगा वो दिया है, of the value is not fix, it's subject to fluctuate to the internal as well as external factor in value हो गया है। अब इसका नीड क्या होता है, जब भी कोई नया पार्टनर आ रहा है या नया पार्टनर जा रहा है या कोई प्रॉफिट एंड लॉसेस में रेशियो में कुछ चेंजेस आ रहे हैं, कभी हमारा आ, क्या बोलते रिटायरमेंट हो रहा है कोई पार्टनर, तो हम यहाँ पे गुडविल चेक करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं वो हम देखेंगे। लेकिन उसके पहले आ, कौन सा कहाँ पे फिक्स एसेट्स के कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड दिया गया है, ये Important है, इसको आप मार्क कर सकते हो। ये बहुत Important चीज़ है कि हम लोग पूछते हैं कि as per the accounting section 26 किसका है, ऑप्शन आएगा आपको fix asset, intangible asset, tangible asset. तो क्या होगा, 26 किसका होता है, इंटेंजिबल असेट्स। अब सबसे पढ़ेंगे हम determine of further maintenance profit, FMP पढ़ने वाले हैं। एफएमपी को कैसे कैलकुलेट करते हैं वो देखेंगे। Calculate the past average earning, past average earning कैसे कैलकुलेट करेंगे, जितना भी हमें पिछले साल या जो भी है हमें उसमें प्रॉफिट मिला रहेगा। समझो मुझे पाँच साल का प्रॉफिट मिला रहेगा तो पाँचों साल का प्रॉफिट को हम टोटल करेंगे और divide by number of year, कितने साल का मैं ले रही हूँ, पाँच साल, तो पाँच साल से हम क्या कर देंगे, नीचे डिवाइड कर देंगे। या उसको वेटेज एवरेज प्रॉफिट से भी देखा जाता है, टोटल वेटेज प्रॉफिट मिलेगा और उसको डिवाइड कर देंगे टोटल वेटेज से। ये देखें average trading profit after tax कितना है, तो उसमें क्या करेंगे, एट द इनकम टैक्स हमें प्रॉफिट जो ग्रॉस नेट प्रॉफिट मिलता है, मालूम है आपको, वो यहाँ पे हम लिख देते हैं। उसमें इनकम टैक्स को ऐड कर देंगे। इनकम टैक्स ऐड करने के बाद उसमें इंक्रीज कितना प्रॉफिट फंड हो रहा है, सेविंग एक्सपेंस कितना हो रहा है, एडिशनल इनकम कुछ आया है क्या बात में, वो देखेंगे। अब इसमें माइनस क्या करेंगे, कुछ अर्निंग नॉट आया, कुछ आया नहीं, अब नॉर्मल गेन हो गया। अब नॉर्मल गेन मतलब जो हमने सोचा ही नहीं हमें फ़ायदा मिल गया, वो कर देंगे। अब ये क्या हो गया, सब बिफोर टैक्सेस के हमें मिल जाते हैं, इससे इनकम टैक्स को माइनस कर देंगे और हमें क्या मिल जाएगा, F M P after tax. आता है अभी हम normal rate of return N R R. N R R कैसे डिवाइड करते हैं, ये आपको प्रॉब्लम में बहुत कम दिया जाएगा लेकिन आना चाहिए। Dividend per equity share in the simple cooperative divided by market value per share in the simple company. ये Important इसलिए है कि MCom part 2 में भी आपको ये सब आने वाला है, तो ये अच्छे से आपको आ जाना चाहिए। कैपिटल एम्प्लॉय, कैपिटल एम्प्लॉय बहुत ईजी है एवरेज कैपिटल एम्प्लॉय फाइंड करने के लिए, कुछ नहीं करना है। पहला लॉजिक ये है, opening capital plus closing capital divide by 2, opening capital plus closing capital divide by 2, या ओपनिंग कैपिटल दिया है क्लोजिंग कैपिटल नहीं दिया है तो उसका one, one and half profit निकाल दो, वो हमारा एवरेज कैपिटल हो गया। अगर ओपनिंग नहीं दिया है क्लोजिंग तो दिया है तो क्लोजिंग का निकाल दो। जब अगर दोनों दिया रहेगा तो दोनों को प्लस करोगे, डिवाइड बाई 2 कर दोगे। लायबिलिटी साइड अप्रूवल्स ये दिया है, method of valuability of goodwill दिया है, number of year purchase of share and gross fees. Year purchasing कैसे फाइंड करते हैं, average adjustment rate per profit into number of year purchase. जो भी हमें नेट प्रॉफिट आएगा multiply by number of year purchase करेंगे तो हमें गुडविल मिल जाएगा। Number of year of purchase of further maintenance profit, तो F M P into number of year purchase करेंगे। एफ एम पी फाइंड कैसे करते हैं बता दिया मैंने। Into number of year purchase करेंगे तो क्या आ जाएगा, गुडविल आ जाएगा। Same super profit method, super profit method के लिए पहले हमें ओवर प्रॉफिट फाइंड करना पड़ेगा। ओवर प्रॉफिट कैसे होता है, ओवर प्रॉफिट अभी हमने नीचे बता दिया मैं आपको। तो क्या करेंगे, super profit mine is equal to F M P minus normal profit. अब नॉर्मल प्रॉफिट कैसे फाइंड करते हैं, एवरेज कैपिटल एम्प्लॉय फाइंड करने आते हैं आपको, इंटू एन आर आर करना है। एन आर कैसे फाइंड करना है वो मैंने बता दिया, अपॉन 100, तो क्या मिल जाएगा तुम्हें, नॉर्मल प्रॉफिट। नॉर्मल प्रॉफिट में से मैं अगर एफ एम पी माइनस कर दूंगी तो क्या मिल जाएगा मुझे, सुपर प्रॉफिट। परचेस का आ गया आपको सुपर प्रॉफिट। अभी परचेस के बाद जब हम सुपर प्रॉफिट मिलता है तो उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो सुपर प्रॉफिट मिलने के बाद goodwill is equal to super profit multiply by number of year purchase. Number of year purchase का क्वेश्चन में दिया रहेगा, अ, 6 year number of purchasing year है, ऐसे। Capitalisation of super profit, capitalisation के तरीके से अगर करने बोला रहेगा सुपर प्रॉफिट फाइंड करने के लिए, तो goodwill is equal to super profit upon N R R into 100।
इस तरीके से आपको करना रहेगा। एन्युटी मैटर से बोला रहेगा तो super profit multiply by reference of to annuity table, annuity table दिया रहेगा, सुपर प्रॉफिट से मल्टीप्लाई कर देंगे और ये क्या बन जाएगा हमारा गुडविल। अब कैपिटलाइजेशन कैसे फाइंड करना है, तो फाइंड आउट एफ एम पी पहले फाइंड किया, एफ एम पी को multiply by hundred divide by N R R से किया। और नेट असेट ट्रेडिंग असेट कैसे फाइंड करते हैं, जितना भी हमें टेंजिबल असेट दिया रहेगा वो थर्ड पार्टी का लायबिलिटी से माइनस कर देंगे और हमें क्या मिल जाएगा net tangible fix assets. Goodwill कैसे, capitalisation value of F M P minus net trading net tangible trading assets. देखिए इस तरीके से क्वेश्चन पूछेंगे, इतने बड़े सम तो आएँगे नहीं। देखो एवरेज प्रॉफिट कैसे फाइंड किया, इन सबको प्लस किया, डिवाइड बाय फोर किया और एवरेज प्रॉफिट मिल गया। ऐसे यहाँ पे सभी आपको सम्स करना है। ये एग्जाम्स में आ सकते हैं कि फॉर्मूलाज बेसिस पे सम है ना, तो फॉर्मूला बेसिस पे आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये हो गया हमारा लेसन यहाँ पे कंप्लीट। अब आता है value of shares and business. Shares तो मालूम है आपको क्या होता है। शेयर्स जो पब्लिक या प्राइवेट कंपनी के लिमिटेड के हिसाब से चलता है, कोई भी खरीद सकता है, पब्लिक भी खरीद सकती है या प्राइवेट कंपनीज भी उसको खरीद सकती हैं। और उसको अलग अलग प्राइसेस में हम उसको सेल आउट करते हैं। जब भी कोई शेयर्स खरीदता है तो उसको एक सर्टिफिकेट मिला जाता है। और जब भी इसको ऑफर क्या करेंगे, उसका नेम ऑफ द उसमें में बिजनेस क्या है, उसका डिमांड सप्लाई कितना है, गुडविल ऑफ कंपनी कितना है, ये सब भी उसमें देखा जाता है। अब शेयर्स को दो तरीके से देखा जाता है, एक इक्विटी शेयर्स, एक आता है प्रेफरेंस शेयर्स। इक्विटी शेयर्स वो होते हैं जो कंपनी के अकाउंट्स को भी चेक कर सकते हैं, कंपनी के अकाउंट को देख सकते हैं और उनको वोटिंग राइट होता है अपने डायरेक्टर को सेलेक्ट करने के लिए। भाई प्रेफरेंस शेयर्स को, प्रेफरेंस शेयर्स को कोई भी वोटिंग राइट नहीं होता है, वो अपने कंपनी के अकाउंटिंग बुक्स को नहीं दे सकते हैं, यहाँ तक कि वो क्या बोलते हैं अपने आ, क्या बोलते हैं इसको, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को भी वो सेलेक्ट नहीं कर सकते हैं। अब आ जाता है हमें net value, net asset value को कैसे कैलकुलेट करते हैं। इसको हम यहाँ पे ब्रेकअप वैल्यू या एसेट ब्रेकिंग वैल्यू भी बोलते हैं। जो भी अमाउंट ऑफ इक्विटी शेयर दिया रहेगा, जैसे यहाँ पे कैलकुलेट कैसे करते दिखाती हूँ मैं आपको। असेट दिया रहेगा, गुडविल को फाइंड करना है, ये देखिए गुडविल, गुडविल लिखा, land and building, plant and machinery, furniture, assets लिख दिया, टोटल कर देंगे, लायबिलिटीज को लिख देंगे, जितना भी ड्यू ऑफ फ्रेंड्स लिख देंगे, तो असेट्स में से लायबिलिटी और ये प्रीफरेंस शेयर होल्डर का जो भी रहेगा वो सबको माइनस कर देंगे और इक्विटी शेयर होल्डर का एक अमाउंट मिल जाएगा। अब जो भी इक्विटी शेयर का होल्डर का अमाउंट मिलेगा उसको number of equity share holder से डिवाइड कर देंगे। इस तरीके से हमें पर इक्विटी कैपिटल मिल जाएगा।
वाइल्ड वैल्यू बेसिस के हिसाब से। तो fix amount of further maintenance profit दिया रहेगा, same as a goodwill value करना है, बस ऐड क्या करना है, bank interest on the non trading investment रहेगा वो हमें यहाँ पे करना है, उसमें से लेस करना है transform to reserve as the require under law preference dividend M P of available to equity share holder हमें यहाँ पे मिल जाएगा। उसमें से फिर हमें F M P upon paid up equity से जितना बढ़ेगा उसको मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करेंगे। अब हमें देखिए मेन आंसर तो फाइंड करना है, मेन आंसर ये हमें मिला upon N R R into amount paid per share, इस तरीके से हमें यहाँ पे आंसर मिल सकते हैं। या फिर तुम कैपिटलाइज एंड वैल्यू भी फाइंड कर सकते हो। अभी हमने इसके पहले वाले लेसन में सीखा था कैसे फाइंड करना है। Same F M P upon N R R करेंगे इंटू हंड्रेड कर देंगे, यहाँ पे हमें मिल जाएगा। जो भी हमें कैपिटलाइजर मिलेगा उसको नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से डिवाइड करेंगे तो वाइल्ड वैल्यू मिल जाएगा। और फेयर वैल्यू, फेयर वैल्यू क्या होता है, intrinsic value plus wild value को जब प्लस करेंगे डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो फेयर वैल्यू मिल जाएगा। Earning capacity value, earning capacity value के लिए earning is equal to net profit after tax plus interest on loan term value करता हूँ। कैपिटल एम्प्लॉय अलग अलग तरीके से फाइंड करा जाता है, जैसे हमने पहले फाइंड किया था capital opening capital plus closing capital divide by two find किया था ना, इसको अलग से भी फाइंड करते हैं। असेट माइनस शॉर्ट टर्म के लाइबिलिटी या फिर fix asset plus investment plus working capital. Rate of earning कैसे फाइंड करते हैं, अर्निंग इंटू हंड्रेड करेंगे और डिवाइड बाय कैपिटल एम्प्लॉय मिल जाएगा। वैल्यू पर इक्विटी शेयर जो भी रेट ऑफ अर्निंग मिलेगा डिवाइड बाय एनआरआर करेंगे into paid up value per equity share. Same step वही फॉलो करना है, इसमें स्टेप्स में आपको कुछ नहीं फर्क पड़ेगा, खाली फर्क क्या पड़ेगा जहाँ पे हमने वहाँ पे कुछ और वर्ड यूज़ किए थे, यहाँ पे हमने सिर्फ वर्ड चेंज करना है। यहाँ पे हमें इक्विटी शेयर्स कैपिटल के अमाउंट या नंबर ऑफ शेयर्स इस तरीके हम यहाँ पे वर्ड यूज़ करते हैं। अब ये देखिए कैसे फाइंड किया है, यहाँ पे क्या बोला, नेट असेट, नेट असेट कितना अवेलेबल है उसमें से अनपेड शेयर कैपिटल को प्लस कर देंगे, क्योंकि अभी तक शेयर्स अनपेड आएगा ना फ्यूचर में तो आएगा, और उसका जो नेशनल कॉल पार्टी रहेगा वो भी ऐड कर देंगे। इस तरीके से हमें क्या मिल जाएगा, फुल्ली शेयर वैल्यू। जो अमाउंट मिलेगा उसको total number of equity share से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, और यहाँ पे जो वैल्यू मिले उसको माइनस कर देंगे नेशनल कॉल पर शेयर से। और क्या तरीका है, अमाउंट जो इक्विटी शेयर का मिल रहा है उसको number of paid up of equity share holders multiply by paid up amount of each class of equity share से। वाइल्ड वैल्यू क्या हो गया कि हमें कुछ कैलकुलेट कर रहे हो एफएमपी के लिए, अभी हमने फाइंड किया था कैसे कैलकुलेट करना है, बस सेम वे आपको वही तरीके से कैलकुलेट करते रहना है। कैलकुलेट करने में कोई आ, अलग तरीके से कुछ नहीं यूज़ करना है। और वैसे भी आप इसमें कैलकुलेट यूज़ करते हो तो फटाफट आप उंगली अपना चलाओगे, फटाफट इसको सॉल्व करना है। बस इतना ध्यान रखना है कि फॉर्मूलाज अच्छे से आने चाहिए।
मेन आपके फॉर्मूला, फॉर्मूलाज आएंगे तो आपको इजीली भी आप ये सॉल्व कर सकते हो। कि फॉर्मूला आप क्या कर सकते हो, अभी एक काम, जितने भी जो फॉर्मूलाज जो मैंने Important फॉर्मूलाज आपको बताती गई हूँ मैं अभी तक, वो आप क्या करो एक नोट डाउन कर दो, बुक में लिख दो, किसी एक पर्टिकुलर एक पेज पर में या बुक में किधर लिख दो, तो जब भी आप उसको पढ़ोगे या करोगे तो आपको समझ आएगा, हाँ एनआरआर करने पे ये चाहिए, एफआरएम ये करने के लिए ये चाहिए मुझे, इक्विटी शेयर होल्डर फाइंड करने के लिए ये चाहिए। अब जैसे देखियो वैल्यू पर शेयर फाइंड करने के लिए क्या चाहिए, average rate of dividend upon NRR into amount paid per equity shares. से हमने प्रेफरेंस शेयर्स के लिए फाइंड किया, इक्विटी शेयर के लिए फाइंड किया था, वैसे प्रेफरेंस शेयर्स के लिए भी फाइंड करना है। सेम है सब, कुछ फ़र्क नहीं है यहाँ पे, कुछ अलग नहीं है, अलग तरीका कोई नहीं है इसमें। और यहाँ पे दिया है वैल्यू ऑफ द बिजनेस के दिया है goodwill and the other intangible asset, fixed tangible asset, long term funds, adjustment of FMP, capital employ, NRR, किस तरीके से क्या कैलकुलेट करने पे हमें वैल्यू ऑफ एक बिजनेस का एक फॉर्मेट मिल जाता है। सेम वही दिया है कि कैसे हमें अर्निंग पर शेयर मेथड से फाइंड करना है, फिर ईपीएस फाइंड करना है, फिर value of total share find करेंगे, फिर बिजनेस वैल्यू क्या मिलेगा, इसको जो भी मिलेगा उसको हंड्रेड को divide multiply by hundred divide by NRR कर देंगे। या डिविडेंड कैपिटलाइजेशन मेथड यूज़ कर सकते हो आप लोग। एग्जाम में बोलेंगे कि डिविडेंड कैपिटल मेथड से यूज़ करना है, बुक वैल्यू मेथड से यूज़ करना है, किस तरीके से यूज़ करना है वो भी आपको उसमें बताया जाएगा। अब आ जाते हैं हम इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड में। इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्ट, इंटरनेशनल तो आपको मालूम है बाहर के लिए, और उसका कुछ ना कुछ हमें फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सिस्टम दिया रहेगा। ये बहुत Important है। आई एफ आर एस का फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सिस्टम। और आई ए एस बी क्या होता है, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड। ये आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, इन दोनों का फुल फॉर्म क्या है, तो ये आप याद कर सकते हो। इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स दिए गए कि इसका क्या यूज़ किया है, स्कोप्स दिए गए हैं। स्कोप्स क्या हो गया, ऐसा ही है इसका स्टैंडर्ड इंटरप्रेट कम्युनिटी के हिसाब से हम देखना पड़ता है या इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से हमें वहाँ पे देखना पड़ता है। अब क्या दिया है, आई एफ आर एस का फर्स्ट क्या हो गया, first term adopt, share basis business combinations, insurance contract, non current asset, financial instrument, operating segments, ऐसे अलग अलग तरीके के दिए गए हैं। सेम इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होगा, ये बहुत Important है ना, ऐसे पूछेंगे आपको एग्जाम में कि international accounting standard as per seven क्या होता है, तो क्या आंसर इसका, कैश फ्लो स्टेटमेंट। ये याद कर लो, बहुत Important है, इसको मैं ज़्यादा एक्सप्लेन करके कुछ फ़ायदा नहीं है, याद करना पड़ेगा आपको, माइंड में बैठाना पड़ेगा। और क्या कर सकते हो आप, अ, वैसे जैसे फॉर्मूला नोट डाउन किए वैसे ये सब भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को भी आप नोट डाउन कर दो, एक बार लिखोगे याद हो जाएगा।
फिर यहाँ पे क्या दिया I A S challenging of I F I F R S के हिसाब से तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है। आई ए एस फोर्टी वन के हिसाब से एग्रीकल्चर होता है। इस तरीके से आपको एग्जाम में पूछेगी कि किसका क्या यूज़ होता है क्या नहीं होता है, ये सब। शेयर बेसिस के पेमेंट के हिसाब से क्या दिया गया है यहाँ पे कि यहाँ पे इन्होंने कैश या अदर असेट्स या इक्विटी इंस्ट्रूमेंट को देखा जाता है और वहाँ पे एक्सेप्ट किया जाता है आई एफ आर एस के हिसाब से। और जो भी यहाँ पे शेयर ऑप्शन हो गया या कैश सेटलमेंट हो गया, ट्रांजेक्शन होता है, वो सब यहाँ पे दिखाते हैं। बिजनेस कॉम्बिनेशंस होता है, जो भी हमने अलग अलग पढ़ा था ना ऊपर अभी बताया था मैंने आपको पॉइंट्स, वो सब का यहाँ पे मीनिंगली बताया गया है। मीनिंगली जितना जानना जरूरी नहीं है, हमें खाली इतना ध्यान रखना है कि कौन सा सेक्शन कब के लिए यूज होता है, ये Important है। The task force for the counselling of the I C I I और क्या दिया यहाँ पे committed on the April first April 2011 के हिसाब से कौन कौन आता है इसमें, M C A, R B I, I R D A और tax authority and the SIDBI, ये सब यहाँ पे इंक्लूड होते हैं। और बाद में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन के हिसाब से present by the traditionally declared of I C I two to second of Feb two thousand nine के हिसाब से। फर्स्ट ईयर ऑफ रिपोर्टिंग कब हुआ था? Accounting period come on April first April 2011, normally first April 2011 to thirty first March 2000 year. Date of add up हमेशा ना जब स्टार्ट होता है तब वो। डेट ऑफ रिपोर्टिंग कब करेंगे? जब खत्म होगा वो। कंपेरेटिव ईयर कब होगा? जब चालू हुआ से लेके चालू खत्म होने मतलब financial year. Date of transaction हमेशा बिगिनिंग ऑफ ईयर होता है। यहाँ पे हमारा ये पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया। मैंने MCOM PART1 का फर्स्ट पेपर अकाउंटिंग मैंने आपको क्लियर करा दिया। अब MCOM PART1 का सेकंड अपना सेकंड सब्जेक्ट बाकी है अकाउंटिंग सेकंड, वो भी मैं आपको थोड़े ही दिन में या कल तक मैं आपको अपलोड कर दूंगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना भूलना नहीं, और वो बाजू में जो बेल आइकन होते हैं ना उसको भी ज़रूर क्लिक कर देना। आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं जो अभी MCOM PART1 कर रहे हैं उनको ज़रूर शेयर कर सकते हो, और ये आप MCOM part 2 वाले स्टूडेंट के साथ भी शेयर कर सकते हो। ये उनके लिए भी Important है क्योंकि इनको भी बेसिक अभी तक क्लियर नहीं है, वो भी बेसिक में क्लियर करा चुकी हूँ। और क्या कौन से लेसन आपके लिए Important है क्या नहीं है, मैं जैसे मैंने बताया आपको ये लास्ट लेसन या बीच में दो तीन लेसन मैंने बताया आपको कि वो पूरा रीड करना पड़ेगा। पूरा रीड इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि उसमें कुछ मेन कैसे दो से तीन बार पढ़ लोगे ना खाली वो दो तीन लेसन्स तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर से उसमें और कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर आपको एमसीक्यूज चाहिए और भी एमसीक्यूज विद आंसर्स, या आपको टेक्स्ट बुक चाहिए या ईयरली वाइज या सेमेस्टर वाइज टेक्स्ट बुक अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मेरा एक और चैनल है, वहाँ पे आपको ये सब कुछ मिल जाएगा। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वो भी आप जाके चेक कर सकते हो। तो वहाँ पे उस वेबसाइट पर जाके, उस चैनल पर जाके आप वेबसाइट मिलेगा, उस वेबसाइट पर जाके आपको सब कुछ मिल जाएगा कि कहाँ से टेक्स्ट बुक डाउनलोड, कैसे डाउनलोड कर सकते हो। एक ही वेबसाइट में आपको सब कुछ मिलेगा। ईयरली टेक्स्ट बुक, बाद में अपना सेमेस्टर वाली टेक्स्ट बुक हो गया, एमसीक्यूज हो गए हैं, नोट्स हो गए, सब कुछ आपको उसी एक वेबसाइट में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, अच्छे से पढ़िए, अच्छे से दीजिए और आपको बहुत बेनिफिट है एमसीक्यूज के बेसिस में आपका पेपर्स हो रहे हैं। चलो bye, take care and all the best.